खबर अब जबलपुर से मिल रोही है जहां हाथी की मौत के मामले में करिंट लगने से हाथी की मौत हुई है इस बात की पुश्टी हुई है वोस मॉटम रिपोर्ट में इस बात का खुलासा हुआ है ग्रामीडों ने खेत के बाड़े में तार लगाया था विजली की तारों के संपर्क में ये हाथी आ गया था हाथी की मौत के बाद ग्रामीडों ने तार छपा दिये थे वन्विभाग पशु क्रूरता अधिनियम के तहट मुकदमा दर्ज होगा मंडलो आपको बता दे कि मंडला के जंगलों से भटक कर जंगली हाथी का जोड़ा आया था चार दिनों से शेहर की सीमाव पर देखने को मिल रहा था और अचानक से हाथी की मौत हो गई अब इसके पीछे लगा था वन्विभा के टीम जांच पर ताल कर रही थी पोस्मॉटम रिपोर्ट में ये पाया गया कि हाथी की मौत करिंट लगने की वज़े से हुई है लेकिन आखिर ये करिंट कैसे लगा इसकी जब जांच की गई तो ये पता चला कि आसपास करिंट की तार बांधी गई थी और वन्विभा के द्वारा इन तारों को छिपाया गया था वन्विभा की जिगा ग्रामीनों के द्वारा और उसको लेकर वन्विभा ने अब कारवाई की है आमिद सोनी हमारे संवादता अधिक जानकारिक ले जुड़ चुक है आमिद जिस तरीके से हम देख रहे हैं इस फूरी मामले में ग्रामीन शक के दाएरे में हैं क्योंकि ये बताया जा रहा है कि जो तार है करेंट की वो इन ग्रामीनों ने छिपाई थी फिलाल क्या कुछ कारवाई पुलिस की तरफ से की जा रही है? कि तार जो है बिच्छाई थी और हाथी के मरते ही यह तारे वहां पे अलग कर देगे थी लेकिन करेंट से खुलासा हुए उसके बाद पुलिस को वन विभाग को वहां पर कुछ तारे भी बराम हो दी है जिनके अधार पे पुलिस वन विभाग में जो है मामला दर्ज किया है आरोपियों की तलास में जो है वन विभाग की टीम है जोटी हुई है ठीक है चले बहुत बहुत शुक्री हमारे साथ जुनने के लिए है तो कल हाथी की मौत हुई थी उसके पीछे अब खुलासा यह हुआ है पोस्टम रिपोर्ट में खुलासा हुआ है कि करेंट लगने की वज़ें से हाती की मौत हुई थी और घुरामीडों ने खेत के बाड़े में करिंट की तार लगाई हुई थी बिजली की तारे लगाई हुई थी जिसके चलते इस हाती को करेंट लगा हालांकि अभी फिलहाल कारवाई के तौर पर वन विभाग की टीम आरोप्यों की लाना चेत्र का मामला है नानकोली पुल के पास कि एक घटना बताई जा रही है तो वाहन के टक्कर से चीतल की मौत फिलाल वन्विभा कि सुर्मा